एक बच्ची की हत्या का मुकदमा खाना चंदपा में लिखा गया था, उसकी जड़बाडी गाउं के बाहर मिले थी, पुलिस ने जैसे सूचना पराप्त हुई हमने इसमें अभ्योग पंजिगर्थ किया, सव को कबजे में ले करके हम लोगों ने पोसमाटम के लिए भेजा और जो तहरीर आई थी, उसके आधार पर अभ्योग पंजिगर्थ हुआ था, उसमें जो लड़के संदिग्द बताये गए थी, उन लोगों को हिरासत में लेके जब पूस ताच की गई, तो घटना करम का प थी, इसको उसने दुबरजिस्ती पकड़ के उसे के साथ छटना की लड़की के चिलाने पर, इसने चाकू से उसके गले पर कई चोट मारे, उसके सरीर पर चोट और मारे, जिससे वो घायल हो गई वहाँ, गरपड़ी, और इसकी हत्या करने के बाद इसने पुआल में उसको ढ़क दिया, और जब गाहँ वालों ने कोजबीन सुरू की, तब इस बात का खुलासा हुआ, और उसको वहाँ ढ़कवाने में डिट बाड़ी को ये दूसरा लर्का भी मदद किया, इस अधार पर दोनों को ग्रेफतार किया गया है, और इनकी निशान देही पर वो आला कत अधार बरामत हुआ है, ये बहुत ही जगन में अपराद इनने किया है, पुलिस इसमें बहुत घहराई से तप्तीज कर रही है, और जितनी एविडेंस है, उसे कलेक्ट करके, इसको जन्दी से जन्दी हम्रों के बेचना कितम करके, नियाले में पेश करेंगे, जिससे इनक और इसके जन्दी है, अटके जन्सैद कर रही है, ये बहुत हुआ है एक परत 카ी डर खके जन्दी एफिता है, उस póङ बहुत है तो झसमें से जन्म करते तो कर दो सकता सा हुत है heई me